तो hello guys, Tokyo Revenge season 3 episode 16 की शुरुआत में हम देखते हैं कि किसाकी ताकेमिची को चकमा देके वहाँ से भाग रहा होता है। ये देख के ताकेमिची भी उसके पीछे भाग रहा होता है, लेकिन एक समय में किसाकी रुक जाता है क्योंकि उसे कुछ ताकेमिची को बताना होता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि एक बड़ा सा ट्रक किसाकी को उड़ा देता है और ये देख के ताकेमिची बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है। एंड वही हम देखते हैं कि किसाकी दर्द के मारे चिल्ला रहा होता है क्योंकि उसकी पूरी हड्डियां टूट चुकी होती है, उसका सर फट चुका होता है और वही वो कह रहा होता है, ये सब क्या हो गया, मुझे अभी नहीं मरना है। और तभी कुछ ही समय के बाद उसकी वहाँ पे मौत हो जाती है। और वही फिर हम देखते हैं कि ड्रैगन ने हनमा को हरा दिया होता है। तो हनमा कहता है तो मेरे हिसाब से अभी सब खत्म हो चुका है। तो फिर हम इसके बाद देखते हैं कि तेंजाकू के टोटल 5 मेंबर्स अरेस्ट हो चुके होते हैं और इस लड़ाई में एमा, इजाना, किसाकी मारे जाते हैं एंड जो बाकी के लोग होते हैं वो भी वहाँ से जा चुके होते हैं। और इसी के साथ हमारा तेंजाकू आर्क खत्म होता है। तो अब इसके बाद से शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि काकुचो बच चुका होता है, जिसके बाद ताकेमिची उससे वहाँ पे मिलने को आता है। तो वही काकुचो कहता है, पता नहीं हर बार मैं ही क्यों बच जाता हूँ। लेकिन ताकेमिची उसे समझाता है, तुम ऐसा मत कहो, इजाना ने तुम्हारे लिए अपनी लाइफ सेक्रीफाइस की है, तो उसे तुम्हारी ये बात सुन के बहुत ही बुरा लगेगा। फिर काकुचो ताकेमिची से पूछता है, ताकेमिची क्या तेंजाकू पूरी तरीके से बिगड़ चुकी है? तो ताकेमिची कहता है हाँ, और जो किसाकी था वो इस लड़ाई में मारा जा चुका है, लेकिन मुझे पता नहीं कि उस समय के बाद से मेरे हाथ इतने क्यों कांप रहे हैं। तो फिर इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि एमा का फ्यूनरल हो रहा होता है और वहाँ पे सारे टोमन के लीडर्स मौजूद होते हैं। तो वही फिर हम देखते हैं कि ड्रैगन एमा के तस्वीर के सामने बैठा होता है, जिसके बाद वो एमा के ग्रैंडपा के पास जाता है और उनसे कहता है, मैं एमा को पसंद करता था, लेकिन मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं उसे प्रोटेक्ट नहीं कर पाया। और ये कह के ड्रैगन रोने लगता है और उसे देख के वहाँ पे जितने भी लोग होते हैं वो सब सैड हो जाते हैं। और वही हम देखते हैं कि जो इनोपी होता है वो वहाँ से बाहर चले जाता है और तभी उसकी मुलाकात कोको से होती है। तो कोको उससे कहता है, अभी सब खत्म हो चुका है, तो मैं अपना एक नया रास्ता शुरू कर रहा हूँ, तो मैं ये भी चाहता हूँ कि तुम अपने अच्छे से एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करो। जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे को अलविदा कह देते हैं। तो अब इसके बाद हम देखते हैं कि काकुचो उस स्कूल में गया होता है जहाँ पे इजाना और काकुचो ने पढ़ाई की थी। फिर वही जब वो आगे बढ़ रहा होता है तो उसे इजाना के साथ बिताए हुए वो सारे पल याद आ रहे होते हैं। जिसके बाद काकुचो उसी जगह पे जाता है जहाँ पे वो इजाना से पहली बार मिला था एंड वही वो इजाना के इयरिंग्स को एक ग्रेव बना के उसके ऊपर रख देता है। तो अब इसके बाद हम हनमा को देखते हैं जो कहता है, मैं इधर उधर घूम के थक चुका हूँ, तो अभी समय आ चुका है कुछ नया करने का।
और अब आगे हम देखते हैं कि mikey एक जगह पे बैठा होता है और तभी वो कहता है अभी मैंने डिसाइड कर लिया है। तो इसी के साथ हमारा Tokyo Revengers season 3 and होता है। अगर आपको मेरा ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। Thank you so much for watching my video.